नमस्ते देविय और सर्जनों आशाते इस किचन में आपका स्वागत है चलिए आज हम बनाते हैं आगरे का पेठा तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना ना बुलिए यहाँ पे मैंने एक किलो यह पेठे वाला फ्रल लिया ह जबी भी यह पेठा वाला फ्रल लेते हैं तो यह सब पका वाला फ्रल ही लेना है अब यह पेठे के फ्रल के यह अंदर का यह सौप्त भाग निकल देना है उपर से इसा सफेद होना चाहिए पिसेस में कट करना है आपको जितने बड़े पिसेस में कट करना चाहिए कर सकते है इसके ऊपर का भी यह छिल का हटाना है ऐसे यह अंदर का भी सौप्त जो भाग यह भी निकलना है पेठा वाले फ्रल को पिसेस में कट कर ले आए अब यह तो फोक की सायता से इसको ऐसे गोदना है सबी सायड से उसको होल बनाने है सारे एक के करके सबी को ऐसे गोदना है यह आपे मैंने एक लिटर पानी लिया है इसमें दालेंगे एक खाने वाला चुना जो पान के दुकान में मिलता है पान के साथ खाते हैं वो चुना है खाने वाला ये दालेंगे ये पानी में पावडर चुना भी दाल सकते हैं विसकोई से मिक्स करेंगे अब चुने के पानी में ये पीसेस दाल देते हैं यह चूने के पानी में 7-8 गंटे तक ऐसे रहने देते हैं चाहे तो आप इसको और नाइट भी रख सकते हैं अभी इसको पानी से निकाल लेते हैं कि देखिये कलर बहुत फाइट हुआ है मैंने इसको एक छल्ली में निकाल लिया है अभी नल के निचे इसको अच्छे से धोलूंगी एक के पीस लेके धोलूंगी यूगि चूने का पानी सब निकालना चाहिए इसको मैंने नल के नीचे अच्छे से धो लिया है यहाँ पे मैंने एक बर्तन में पानी उबालने के लिए रखा है पानी अच्छे से उबल गया है गरम हो गया अच्छे से अभी इसके अंदर ये पीसे डाल देते है इसके उबाल लेते है बर्तर में पानी इतना लेलाएं पीसेस पानी में अच्छे से दूब जाए चलिए यह पीसेस ट्रांस्पेरंट हो गए है देखिए अभी इसको निकाल लेते हैं अभी चासनी बना लेते हैं उसके लिए मैंने एक कटोरी चीनी ली है चासनी थोड़ी गाड़ी है और चिपचिपई हुई है अभी इसमें पीसेस दाल देते हैं पीसेस को तब तक पकाना है चासनी एकदम गाड़ी हो जाए तब तक पकाना है देखिए पेठा कैसे ट्रांस्पारेंसा दिख रहा है चासनी भी एकदम गाड़ी हो चुके पेठे ने भी अपनी सारी चासनी पी लिए दो-तीन मिनिट और पका लेते हैं चारी अभी पेठे को निकाल लेते हैं प्लेट लिए उसके उपर कटोरी रखें उसके उपर यह होल वाली प्लेट रखेंगे अब यह प्लेट के उपर यह पेठा रख देते हैं पेठे को फ्यान के नीचे सुखा लेते 7-8 घंटों के लिए आप चाहे तो दो-तीन दीन भी सुखा सकते हैं पेठे को 7-8 घंटे के लिए सुखाने के लिए रखा था अब यह सुखने के बाद यह ऐसा हो गया है देखिए कि मैं आपको तोड के दिखाती हूं उपर से कड़क है और आंदर से सौप्ट है देखिए बहुत ही बढ़िया बनाएं तो चलिए तैयार है अगरे का पेठा मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक चेर सब्सक्राब जरूर करना और साथ में बेल आइकन भी दबा लेना तो चलिए मिलते एक नई रेसिपी क केसा